गुजरात मॉडल की बहुत चर्चा होती है। हमने जिन परिवारों से बात की, सब ने ये कहा कि कोविट के समय ना उनको हॉस्पिटल बेड मिला, ना उनको ऑक्सिजन मिला, ना उनको वेंटिलेटर मिला। पेला तो नंबर लेब नीज नहीं। कि हमाँ चार सर दिव से लेब नो रिपोर्टाई वो त्यारे आवधार तक लिए जो बीजिय दिव से के चोविस कला हमाई रिपोर्टाई वो है, तो ताथ का लिए सारवार मन लेब नीज सुई धाने पेली। अधाद जो मेगा सीटी है यहां पर इतना ज्यादा डेवलपमेंट के बार में का जाता है कि सबसे जादा डेवलपमेंट यहीं पर है और हम लोगों को यह एंधाबाद ने पर आवस्पिटल नहीं मिला कि हमको आनन जाना पड़ा था तो जब आपने उनकी मदद करनी थी हस्पिताल में मदद करनी थी तो आप नहीं थे और जब परिवार में किसी की मृत्य होई 10-15 लाख रुपए उनका बरबात हुआ और जब उनको कॉम्पनसेशन की जरूरत है तब भी आप नहीं किस प्रकार की सरकार है गुजरात की सरकार कहती है कि कोविट के कारण 10,000 लोगों की मृत्यू हुई है गुजरात में हमने कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरताओं को घर घर भेजा और सच्चाई गुजरात की यह है तीन लाख लोग कोविट के कारण मरे है ओफिशल रेकॉ कोविद थी देठी उने तो आज सर्थी कितमा की वरी थे उद ना लखी चाहिए पना पप्पा ना भाई ना बने न पेनी कटा कर लखी ना पी चाहिए पन कोरोना न थी लखी ना पी कंपंसेशन तीन लाख लोगों को मिलना चाहिए मगर आज के गुजरात में गुजरात मौडल वाले गुजरात में दस हजार लोगों को पचास हजार रुपए दिये जा रहे है प्रधान मंत्री के पास हवाई जहाज करीदने के लिए 8500 क्रोड रुपए हैं मगर गुजरात में जो लोग कोविट से मरे हैं उनके परिवारों के लिए सरकार के पास कोई पैसा नहीं है गुजरात और हिंदुस्तान में लाखों लोगों की मृत्यू है कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि सरकार चार लाख रुपए कॉंपनसेशन देगा कोविट के समय सबसे बड़े उद्योग पतियों को लाखों को रोड रुपए दिया गया उनका टाक्स माफ किया गया चुने हुए दो तीन उद्योग पतियों को पुरा हिंदुस्तान दिया जा रहा है मगर हिंदुस्तान की जनता गरीब जनता को कॉविट का कॉंपनसेशन नहीं दिया जा से गवर्मेंट अब हेल्प करनी चाहिए जब करनी थी तब नहीं करी लेकिन अब तो करनी ही चाहिए उनको हिंदुस्तान में लाखों परिवार हैं जिनके माता पिता भाई भेन की मिरत्य हुई है वो वापिस नहीं आएंगे मगर एक बात याद रखिए कॉंग्रेस पार्टी अपना पूरा दम लगा कर उन परिवारों को चार लाग रुपे का कॉंपनसेशन दिलवाएंगे और हम सरकार पर पूरा दबाव डालकर उनसे ये काम पूरा करा के रहेंगे